हेलो एवरीवन, हमारा आज का लेसन है english grammar के ये तीन अल्फाज पर जो कि हमारी रोज़मर्रा english बोलचाल को बना देने वाला है बहुत ही आसान। जी दोस्तों, मेरा नाम आसिम है और आज की वीडियो में मैंने आपके could, would and should के तमाम कॉन्सेप्ट्स कर देने हैं बिल्कुल क्लियर। हमारे साथ यूं ही बासानी urdu से english सीखते रहने के लिए हमारे चैनल AQ English को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और बेल बटन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल जाया करें। इसके साथ साथ हमारे english WhatsApp groups join करने का लिंक और इस सबक की PDF download करने का लिंक डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में ऐड कर दिया गया है। ओके दोस्तों, बिला ताखीर हमारे आज के लेसन का आगाज़ कर लेते हैं। ओके एवरीवन, सबसे पहले एक बात जान लीजिए कि could, would and should को हम english grammar में कहते हैं modal verbs, और हमारे पास पहला मॉडल वर्ब है could, जो कि है कैन की पास्ट फॉर्म। हम इसे बोल रहे हैं पास्ट फॉर्म है तो आमतौर पर लोग ये समझते हैं कि could past tense में ही यूज़ होगा, जो कि सबसे बड़ी गलतफहमी है दोस्तों। इसी वजह से हम could को ठीक तरह से यूज़ ही नहीं कर पाते। Could को बहुत सारी सिचुएशंस में यूज़ किया जा सकता है प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस के लिए भी, ठीक है। तो अगर हम इसके सब यूजेस अच्छी तरह से सीख लें तो हमारी english बहुत ही अच्छी बन जाने वाली है। ओके, सबसे पहली बात, could को हम यूज़ करेंगे पास्ट की काबिलियत को english में कहने के लिए, ठीक है। पास्ट की काबिलियत को english में कहने के लिए। जैसे अगर आप बचपन में कोई काम कर सकते थे तो वो आपकी पास्ट की यानी ज़माना माजी की काबिलियत थी। जैसे मेरे पास सेंटेंस है, वो बचपन में क्रिकेट खेल सकते थे। ओके, तो यहाँ पर मैं could का यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। They could play. यहाँ पर एक बात याद रखिएगा, तमाम modal verbs के साथ first form of the verb हमेशा यूज़ होगी, ठीक है। They could play cricket in childhood, वो बचपन में क्रिकेट खेल सकते थे। ओके, तो पास्ट की उनकी ये एबिलिटी थी, राइट। ठीक हो गया जी। अब इसको अगर हमने बनाना हो कि उनकी पास्ट की एबिलिटी नहीं थी, यानी वो बचपन में क्रिकेट नहीं खेल सकते थे, तो हम कह देंगे could not और शॉर्ट करके इसको कहेंगे कुडंट। गौर से सुनिएगा कैसे प्रोनाउंस करेंगे, कुडंट, कुडंट। ओके, और अगर क्वेश्चन पूछना हो कि क्या पास्ट में आपकी ये एबिलिटी थी, यानी क्या आप ये कर सकते थे, तो could को ले आएंगे शुरू में। Could you play cricket when you were a child? Could you play cricket when you were a child? जब आप बच्चे थे तो क्या आप क्रिकेट खेल लेते थे, खेल सकते थे?
जी, तो इस तरह से हम बड़ी आसानी से किसी की भी काबिलियत पर बात करने के लिए कि वो क्या कर सकता था, हम यानी ख़ास तौर पर पास्ट की काबिलियत के बारे में बात करने के लिए हम यूज़ करेंगे कुड को। और अगर प्रेजेंट की काबिलियत हो तो हम उसके लिए कैन का यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इसके साथ साथ नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है किसी से इजाज़त लेने के लिए, वो भी बड़े अच्छे अंदाज से, बड़े ही अच्छे आदाब से इजाज़त लेने के लिए आप कुड का यूज़ कर सकते हैं। क्या मैं पार्क जा सकता हूँ? आप पेरेंट्स से, किसी भी बड़े से इजाज़त ले, ले रहे हैं। Could I go to the park? Could I go to the park? Okay दोस्तों, चूंकि हम परमिशन ले रहे हैं तो ये प्रेजेंट में होगी, ठीक है, प्रेजेंट टेंस में हम परमिशन ले रहे हैं, ठीक है। तो याद रखिए हमने कुड को सिर्फ और सिर्फ पास्ट के लिहाज से यूज़ नहीं करना, सिर्फ काबिलियत वाली जो बात है यहाँ पर कुड पास्ट में यूज़ होगा, ठीक है। बाकी देखते जाते हैं साथ साथ कि किन किन टेंसेज में कुड का यूज़ हम किस तरह से कर सकते हैं। ओके, पॉसिबिलिटी की बात हो, यानी किसी चीज़ के होने के चांसेस हों, इम्कानात हों, तो हम तब भी कुड का यूज़ कर सकते हैं। वो किसी भी वक्त आ सकता है। He could arrive any time, he could arrive any time, वो किसी भी वक्त आ सकता है। इसी के साथ साथ he could be in the park, हो सकता है वो पार्क में हो, तो उसके होने के चांसेस की बात कर रहे हैं, राइट, अंदाज़ा लगा रहे हैं एक तरह का कि वो पार्क में उसका होना हो सकता है। He could be in the park. अच्छा, अगर हमने कहना हो कि वो पार्क में नहीं हो सकता, ठीक है, हो ही नहीं सकता कि वो पार्क में हो, तो हम कहेंगे he couldn't be in the park, he couldn't be in the park. इसी तरह से अगर हम पास्ट की पॉसिबिलिटी की बात करें तो हम कह सकते हैं जी he could have been in the park, वो पार्क में हो सकता था। Could have been को देखकर डर मत जाइएगा, बिल्कुल सिंपल सा है, इकट्ठा रख लें इसको, could have been, यानी अगर पास्ट में किसी के कहीं पर किसी जगह पर होने के चांसेस हों तो आप कह सकते हैं he could have been, और उसके बाद उस जगह का नाम जहां पर वो हो सकता था, यहां पर उस शख्स का नाम बोल लीजिए, जैसे Asim could have been in the office, ठीक है। तो इस तरह से आप किसी के कहीं पर होने के इम्कानात कुड को यूज़ करते हुए english में बोल सकते हैं, ठीक है। ओके, english में बड़े ही पोलाइटली रिक्वेस्ट करने के लिए भी आप कुड का यूज़ कर सकते हैं। कुड बिल्कुल शुरू में आ जाएगा क्योंकि ये एक तरह से क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो could you lend me five thousand rupees या यूएस डॉलर्स, क्या आप मुझे पाँच हज़ार डॉलर उधार दे सकते हैं? ओके, तो ये एक रिक्वेस्ट हो गई। लैंड का क्या मतलब है? उधार देना, और बोरो का मतलब होता है उधार देना।
ठीक है, याद रखिएगा, could you lend me 5000 USD। Okay दोस्तों, सो पोलाइटली रिक्वेस्ट हम कुड को यूज़ करते हुए कर सकते हैं जी। अब इसके साथ साथ अगर हमने किसी को आदत से मजबूर होकर मशवरा या सलाह देनी हो तब भी हम कुड का यूज़ करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपसे कोई मशवरा ले रहा है कि मैं क्या करूं, मेरे पास बहुत सारा फ्री टाइम है, आजकल मेरे एग्ज़ाम्स हो गए हैं तो काफ़ी सारा फ्री टाइम होता है, क्या किया जाए। तो आप उसे एक टाइम वेस्ट करने वाला मशवरा दे सकते हैं कि तुम मज़ाहिया मूवी देख सकते हो, आ, तुम फ़लाँ वेब सीरीज़ देख सकते हो, ड्रामास देख लो, ठीक है। तो you could watch a comedy movie या you can you could learn e commerce, कुछ अच्छा मशवरा दे दें। You could learn web development, okay, और you could start a YouTube channel, ठीक है। तो अच्छा मशवरा दे दें इस तरह का। तो मशवरा अच्छा देना हो या बुरा, आपने कुड का यूज़ करना है, ठीक है जी। इसी तरह से आप कयास करने के लिए यानी अंदाज़ा लगाने के लिए भी कुड का यूज़ कर सकते हैं, जो कि नेगेटिव होगा बेसिकली। कैसे? It couldn't be वकार, ये वकार नहीं हो सकता, ठीक है। आपने कहीं पर किसी को देखा और आप उसके बारे में बात करने लगे कि आ, मुझे लग रहा है ये वकार था, और दूसरा बंदा कहता है कि it couldn't be Waqar, Waqar is in Lahore, ठीक है, और आप आ, फिर हैं मुल्तान में, राइट, ओके। तो इस तरह से आप कयास कर सकते हैं कुड का यूज़ करते हुए नेगेटिव फॉर्म में। ऑलराइट, तो ये थे दोस्तों कुड के मुकम्मल यूजेस। अब आगे देखते हैं। ओके दोस्तों, जैसे कैन की पास्ट फॉर्म थी कुड, उसी तरह से विल की पास्ट फॉर्म है वुड, ठीक है। इसके बहुत सारे अच्छे अच्छे यूजेस हैं, इनको अच्छी तरह से समझिएगा और ये आपकी इंग्लिश बोलचाल में बहुत अच्छी तरह से हेल्प करने वाले हैं। और समटाइम्स इसको कंफ्यूज किया जाता है विल से, ठीक है, और कुछ लोग कहते हैं जी कि इसको हम सिर्फ और सिर्फ यूज़ कर सकते हैं पास्ट के लिहाज से या फ्यूचर के लिए। तो अभी हम सारी कंफ्यूजन क्लियर कर लेते हैं। सबसे पहले, जब पास्ट के कोई काम बार बार किए जाते थे तो इस बात को अगर हम अभी प्रेजेंट में बोल रहे हैं, किसी को बता रहे हैं कि मैं आ, ये वाला काम किया करता था, करता था, ठीक है, यानी आपकी आदत थी वो काम करना किसी ख़ास रूटीन के तहत या पास्ट में एक ख़ास अरसे के लिए, तो आप वुड को यूज़ कर सकते हैं उस चीज़ के बारे में बताने के लिए कि आप वो करते थे, किया करते थे, ठीक है, ओके। यानी रिपीटेड जो चीज़ें आपकी पास्ट की हों वो अभी प्रेजेंट में बताने के लिए आप वुड का यूज़ करेंगे जी। बात clear? Okay, so she would go to the market every Sunday.
हर संडे को, यानी एक स्केड्यूल था, रूटीन थी, एक आदत थी, तो इसको हम वुड का यूज़ करते हुए english में बताएंगे। वो हर इतवार को बाज़ार जाती या जाया करती या जाती थी, कोई भी सेंटेंस बना सकते हैं। She would go to the market every Sunday. जी, इसी तरह से अगर हम इसको नेगेटिव में बनाएं कि नहीं जाते थे तो हम कह सकते हैं वुडंट। कैसे प्रोनाउंस करेंगे? वुडंट, वुडंट। जी, एक और सेंटेंस देख लेते हैं। रूटीन क्या थी? मेरी अम्मी हमें हर रात कहानियां सुनाया करती थी। My mother would tell us stories every night. पहले बता चुका हूं कि हम हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करेंगे। My mother would tell us stories every night. जी दोस्तों, इसी के साथ साथ वुड को हम यूज़ कर सकते हैं जी कयास करने के लिए। देखिए, कुड को हमने यूज़ किया था नेगेटिव फॉर्म में, ठीक है, कि नहीं हो सकता। यहाँ पर हम कहेंगे वो होगा, कोई कहीं पर होगा, तो इसके लिए हम कहेंगे would be, right. Waqar would be in Lahore. It couldn't be Waqar. पहले हमारे पास ये सेंटेंस था, वो वकार नहीं हो सकता। फिर हम वहीं पर कह सकते हैं Waqar would be in Lahore, Waqar Lahore में होगा, उसने मुल्तान क्या करना है आज, ठीक है, ओके। तो इस तरह से हम डिडक्शंस कर सकते हैं, कयास कर सकते हैं। दावत देने के लिए आप कर सकते हैं यूज़ वुड का। कैसे? आप ड्रिंक लेंगे, इसके लिए हम सेंटेंस क्या यूज़ करते हैं? Would you like to have a drink please. दावत दे रहे हैं, किसी को ऑफर कर रहे हैं, ठीक है। Would you like बहुत ही अच्छा तरीका है किसी को सुलह मारने का, ठीक है, किसी को इनवाइट करने का, किसी कोई चीज़ ऑफर करने का। Would you like to have a drink please, ठीक है। गुजारिश करने के लिए हम वुड का यूज़ भी करते हैं, ठीक है। कैसे? क्या आप उनकी मदद करेंगे? Would you please help them, would you please help them, क्या आप उनकी मदद करेंगे? एक और सेंटेंस देख लेते हैं। Would you mind closing the door, बुरा ना माने तो दरवाज़ा बंद कर देंगे, ठीक है। इस तरह से देखिए दोस्तों, जब आपने किसी को कहना हो कि बुरा ना मनाएं या बुरा ना माने, तो उसके बाद कोई काम करने को बोल रहे हैं तो आपने क्या कहना है? Would you mind, और उसके बाद I N G वाली फॉर्म वर्ब की, would you mind closing the door, okay. इसी तरह से और भी बहुत सारे सेंटेंसेस बनाए जा सकते हैं। Would you mind cooking ओके, और उसके बाद कोई भी चीज़ cooking, for example biryani for me, अगर आप बुरा ना मनाएं तो आज मेरे लिए बिरयानी बना देंगे, ठीक है। ओके जी दोस्तों, वुड का यूज़ हम शेख चिल्ली वाली सिचुएशंस में भी करते हैं, यानी ख्याली सिचुएशंस में। तो किस तरह के सेंटेंसेस हैं जी? अगर मैं तुम्हारी जगह होता, ठीक है, तो एक मुफ्त english कोर्स शुरू करता। If I were you, इसका क्या मतलब है? अगर मैं तुम्हारी जगह होता, यानी हूँ नहीं, ठीक है, ख्याली बात है। I would start, I would के बाद आप वो बात कर सकते हैं, I would help poor, ठीक है, I would help poor. इसी तरह से आ, कोई भी बात आप कर सकते हैं, ठीक है, I would, उसके बाद first form of the verb और फिर बाकी बात जो आप आ, करते, ठीक है। I would help the poor, I would start a free English course, okay, I would go to America, ठीक है, यानी कोई भी काम जो आप करते अगर उसकी जगह होते, तो I would यहाँ पर लगेगा। इसी तरह से अगर बारिश हुई तो मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, I wouldn't go to school if it rained, ठीक है, I wouldn't या I would भी कह सकते हैं, ठीक है, I wouldn't go to school if it rained. Past है, यहाँ पर भी देखिए पास्ट है, तो यहाँ पर पास्ट पास्ट दो लगेंगे, ठीक है, दो पास्ट पास्ट होंगे। ऑलराइट जी, तो अगर शॉर्टली बात की जाए तो कंडीशनल सेंटेंसेस में वुड का यूज़ किया जाता है, ठीक है। कंडीशनल सेंटेंसेस english grammar का एक बहुत ही अहम टॉपिक है जिस पर ऑलरेडी हमने एक वीडियो बनाकर अपलोड कर दी है। अगर आप english कंडीशनल्स को आ, अच्छी तरह से क्लियर करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, पूरी तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहते हैं, तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया गया है, आप वो वीडियो भी देखिए। जी दोस्तों, अब देखते हैं should, जो कि हमारा आज का लास्ट मॉडल वर्ब है, और ये यूज़ किया जाता है किसी को नसीहत, मशवरा, सलाह देने के लिए, यानी एडवाइस देने के लिए। तो बहुत ही सिंपल है, तुम्हें साल में एक बार डेंटिस्ट को दिखाना चाहिए। You should see the dentist once a year. You should see the dentist once a year. इसी तरह से एक और नसीहत, we shouldn't horn near the hospitals. We shouldn't horn near the hospitals. हमें अस्पतालों के करीब हॉर्न नहीं बजाना चाहिए। तो इसको कैसे प्रोनाउंस करेंगे? Shouldn't, shouldn't, shouldn't. Okay दोस्तों, किसी को हुक्म करने के लिए भी आप should का यूज़ कर सकते हैं। कैसे? कि तुम 30 मिनट में यहाँ हो, 30 मिनट में यहाँ मिलो। You should be here in 30 minutes. You should be here in 30 minutes.
जी दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आई होप आपको could, would and should के तमाम यूजेस अच्छी तरह से क्लियर हो गए होंगे। अगर आपका किसी भी तरह का क्वेश्चन है इन तीनों modal verbs के मुतालिक तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। This is it for today. We'll be talking in the very next video very soon. Take care. Until next time.